आज अपने लेब असिस्टेंट बरती के लिए प्रियोग शाला साइक को डेडिकेशन्स करते हुए अपने आज प्रार्म करने जा रहे है इसका पहला ही विश्या फीजिक्स अर्थात बहुतिक विज्ञान और बहुतिक विज्ञान के अंदर जैसा कि आज आज इसके अंदर कर रही है अपने दो प्रावस्ताओं को पढ़ते हैं सबसे पहली अवस्ता अगर अपने देखें तो विश्राम अवस्ता जिसको अपने कहते हैं rest condition इसका मतलब क्या है देखो शाब्दिक अर्थ से ही इसका अर्थ निकल रहा है विश्राम अवस्ता का तातपरिया ये है विद्यारतियो कि कोई भी object अगर वो rest condition के अंदर है अनिकी वो motion कर रहे है अगर अपने बात करें motion की तो जाहिर सी बात है कि motion के अंदर कोई भी object होगा कोई भी object होगा वो क्या होगा विश्राम अवस्ता के अंदर तो नहीं होगा गती की बात कर रहे है motion की बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है वो वस्तू अपनी अवस्ता के अंदर कोई ना कोई बदलाव ले की आएगी या परिवर्तन करेगी यही परिवर्तन क्या कहलाएगा गती अवस्ता कहलाएगी उस वस्तू की गती कहलाएगी या अपने कहेंगे वो वस्तू motion condition के अंद अगर है exactly फिर से दोराने का प्रयास करूँआ जैसे अपने बात करते हैं इसको हटके से इसको थोड़ा सा अपने पढ़ने का प्रयास करते हैं विस्तार पूरवग अगर अपने बात करें motion की या गती की तो ध्यान दीजिए गती को किस परकार से define कर सकते हैं विद्यार्थिय गती का पूरा-पूरा तात्परिया यह होता है कि कोई भी वस्तू कोई भी object अगर A condition से चलना प्रार्म करें और B condition तक या B point तक चले तो वो वस्तू अपनी अवस्ता के अंदर जो परिवर्तन कर रही है A से लेकर B तक वही परिवर्तन वही बदलाव या वो changes किसके समतुल तो दोनों के इंदर बड़ा ही फर्क है या दोनों के अंदर बड़ा ही अंतर है विध्यारत्यों दूरी क्या होगी आपकी किसी बी object की distance को कैसे define कर सकते हैं distance को define करने के लिए सिर्फ एक ही word को अपने ध्यान में रखेंगे कि अपने द्वारा चलीगी दूरी किसी भी पत की लंबाई के क्या होगी बराबर कि जैसे मालो कोई भी object है अगर वो path of traveling कर रहा है a point से लेकर b point तक तो वो जो path of traveling है वो किसके बराबर होगा यहां पर a से लेकर b point तक distance के बराबर होगा या दूरी के समतुल्या होगा तो अपने कह सकते हैं a से b का मतलब प्रार्मिक बिंदू क्या होगा उसका point a यानि कि उसका जो प्रार्मिक बिंदू initial point होगा वो होगा a तू अंतिम बिंदू तक यानि कि final point तक b तक जैसे ही वो object पहुंचेगा traveled करेगा तो वो जो traveling होगी वो किसके समतुल्या होगी किसके equal होगी आपकी दूरी के equal होगी अगर अपने बात करें unit की तो विद्यारतियों दूरी को मिटर के अंदर मापा जाता है मिटर के अंदर ठीक ना mks unit लें या इसको SI unit के अंदर अपने लें तो आप इसको मिटर के अंदर क्या है represent कर सकती है अगर अपने बात करें दूरी के बाद में आगे displacement देखो दूरी और displacement यानी दूरी और विस्तापन दोनों में ज़्यादा अंतर नहीं है दोनों में सिर्फ हल्का सा फरक है ध्यान अपने को ये रखना देखिए अपने इसकी पूरी deeply definition में नहीं जाना कि दूरी और विस्तापन में फर्क क्या है सिर्फ अपने एक ही बात को समझना है दो डाइग्राम्स के माध्यम में माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं जैसे मान लीजिए यहां से कोई भी अब्जेक्ट ए से चलता है और पॉइंट बी तक कहुंसता है ए टू बी और यहां प दूरी इस परकार की तै हो रही है जिसके अंदर उसकी डारेक्शन क्या है फिक्स नहीं है यानि कि उसकी दिशा क्या है निश्चित नहीं है एक दूरी इस परकार से चली जा रही है अगर अपने दूसरा डाइगरम देखें चितर संख्या दो देखें तो उसके अंदर विस्तापन के अंदर अंतर को समझाता है ज्यान दीजिए फिर से समझाने का प्रयास करते हैं विस्तापन या displacement भी एक दूरी का रूप है विस्तापन भी एक दूरी का रूप है फरक सिर्फ इतना है कि जो विस्तापन होगा बच्चों वो आपकी नियूंतम दूरी होगी या अपने कह सकते हैं सीदी दूरी होगी अगर अपने बात करें थोड़ा सा और इसको सरल भाषा में समझने का प्रयास करें तो आप कह सकते हो किसी भी वस्तू के दवारा किसी भी अब्जक्ट के दवारा ए से लेकर बी तक अर्थात प्रारंबिक बिंदू से लेकर अंतिम बिंदू तक चली गई कम से कम दूरी मिनिमम डिस्टेंस नियूनतम दूरी किसी भी शब्द से कर लो किसके समतुल्या होगी किसके बराबर होगी विस्थापन के बराबर होगी इतनी बात समझी में आई एक बात तो कलीर होगी कि displacement है वो direction का ही form होता है यानि कि direction का ही क्या होता है रूप होता है फर्क इतना है कि विस्थापन आपका क्या होगा नियूनतम दूरी को represent करेगा और दूरी जो होगी वो traveling of path यानि कि length of path को क्या करेगी represent करेगी पत की विस्थापन भी दूरी का रूप है अर्थात विस्थापन का मात्रक या unit भी क्या होगा मिटर होगा इतनी बात समझी में आई चलो एक diagram से समझने का प्रयास करते हैं ध्यान दीजिए देखिए जैसे मैं कोई भी object है मेरे पास यहां से a से लेकर चलता है और वो चलने पर इस परकार से यहां पर रुखता है यह अपने पास object a है और यहां तक पहुंचा वो अपने गंतव्या स्थान तक अपने destination तक b point पर a से लेक है 100 मेटर से आगे चलता है 20 मीटर की डिस्तेंस तक 200 से लेकर 20 मीटर की डिस्तेंस तक वो चला और आप से examiner पुछना चाहरा कि इस पूरे पूरे ट्रैवलिंग के अंदर फाइंड कीजिए ग्याद कीजिए दूरी का मान ग्याद कीजिए विस्तापन का मान और यह प्रशन बहुत ही इंपोर्टेंट है बहुत सारी प्रिक्षाओं के अंदर इस प्रशन को देखा अगर अपने बात करें दूरी की तो ध्यान दीजिए दूरी का मतलब होता है आपके दवारा चली गई कुल पत की लंबाई टोटल ट्रैवलिंग आफ पाथ आपने कितना पाथ है जो ट्रैवल किया है टोटल तो टोटल देख लीजिए डाइगराम के अंदर आपको दिखाई दे पड़ रहा है सो मीटर तो आप की बाद यानि displacement की बात करें तो ध्यान दीजिए displacement की definition आपने क्या पड़ी थी कि सर displacement क्या होता है किसी भी object के दवारा चली गई नियूनतम दूरी होती है कम से कम दूरी होती है तो इस बाइगराम के अंदर ध्यान दीजिए देखिए और बताइए कि कम से कम दूरी कितनी च कर जाएंगे सबसे shortest distance तो यही बनेंगी इसकी जिसको आप minimum distance से represent करेंगे तो 100 meter यह थी 20 यह थी तो 100 में से 20 कम होगी remaining कितना बच गया 80 meter यानि की 80 meter तो विस्तापन आपका कितना हो जाएगा displacement कितना हो जाएगा यहां पर 80 meter हाया ना समझ में आई पूरी बात exact बिल्कुल ठी किसी भी object की distance और displacement क्या है find कर सकते हैं आप चाहे definition से find कर लीजिए चाहे आप उसको theory के रूप में पढ़के find कर लीजिए चाहे आप उसको question के रूप में find कर अगर अपने आगे चले तो ध्यान दीजिए आगे अपने बढ़ने का प्रयास करते हैं अपने displacement के बारे में पढ और अपने motion के बारे में भी पढ़ा जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे पढ़ रहा है दूरी और विस्तापन यहाँ पर भी एक चित्र बना कर आपको अच्छे से समझाया गया है जो अपने हाली के अंदर इसको समझा है ध्यान दीजिए नियुनतम दूरी है जो क्या की प्रारंबिक स्थिति से अंतिम स्थिति के बीच में वस्तूश चलती हो वही उसकी क्या होगी वास्तविक दूरी होगी या उसका वास्त्विक पथर होगा जो आगे चल कर दूरी की माँ बतायेगा स्थाइए funding करेंगा अगर अपने आगे चले तो ध्यान दीजिए इसके अंदर लिखा हुआ दूरी एक क्या है अब इस चीज को समझे लीजिए सर कि आदिश क्या होता है और साधिश क्या ध्यान दीजिए बहुत इंपोर्टन कंसेप्ट है हर एक टॉपिक के अंदर फिजिक्स में हर एक definition में यह प्रशन पूछने का प्रयास करता है कि यह quantity है वह स्कैलर होगी यह quantity वेक्टर अगर अपने बात करें दिखो नाम से शब्द का अर्थ है वह निकल नाम से यहां से क्या definition अपने बनकर आ जाएगी एदिश का मतलब अरे ऐसी राशी जिसके अंदर दिशा का बोध नहीं हो यानि कि ऐसी क्वांटिटी ऐसी अपने फिजिकल क्वांटिटी जिसमें क्या थी. इस परकार की राशियां क्या है यह नि कि दिशा नहीं होगी जिसमें Δिशा का कोई भूद नहीं होगा लेकिन उसका magnitude होगा उसका परिमान होगा यानि कि उसका magnitude होगा यानि उसका परिमान होगा जैसे कि आपने बताया सरदूरी distance क्या है एक bipolar quantity है क्यों कोई विगेंन की किसे कहें किसे कहें गिसे चिल्ण जिसके अंदर क्या हो direction भी हो सैदिश का मतलब दिशा के साथ दिशा सहीत अर्थात जिसमें क्या हो दिशा भी हो और क्या हो परिमान भी मौझूद हो परिमान और दिशा दोनों का उसमें बोध होता हो इस परकार की राशिया क्या कहलाएगी विद्यारतियों सैदिश राशिय कि 10 मिटर आप किस दिशा में चल रहे हो आपको डाइगराम में दिख रहा है एरो का निशान लगा कर मैंने समझा दिया कि इसकी जो दिशा में इसके इंदर लिखा 10 मिटर तो यह 10 मिटर क्या है उस डिस्टआंस का में जो यह रिप्रिजान कर रहे है कि कोई भी अब्जेक्ट है वह 10 मिटर कई इस दिशा में ट्रेवल्ड कर रहा है यह वो चल रहा है इतनी बात मेरी आई tuck पापको समझ में आई होगी, अगर अपने आगे चले तो ध्यान दीजी, दूरी और विस्तापन को अपने विस्तार विस्तार पूर्वक पढ़ा और आपने कुछ कोषण के माध्यम से प्रशनों के माध्यम से इसको समझने माध्यास किया अगर अगे थोड़ा सा इसको और पढ़ने का प्रयास करें तो एक definition आपकी mechanics के अंदर और पढ़ी जाती है चा स्पीड स्पीड आपकी इस्टेंस से ही निकलती है चाल के बारे में आप किस परकार से डिफाइन करते हो चाल को चाल के संदर्व में आप कहते हो कि सर चाल जो होगी आपी speed is equal to distance upon me time यानि किसी भी वस्तु के दवारा चली गई दूरी और उस दूरी में उस वस्तु को कितना समया लगा यह किसके सम्तुलिया होता है चाल के सम्तुलिया होता है स्पीड के सब्सक्राइब जैसा कि आपको दिखाई दे पड़ रहा है यहां पर गती के दर का मपन सिंपल सी दो ही शब्दों में डेफिनेशन या मैं इसको एक निश्चित समया के अंदर कर दूं तो मैं ऐसे लिख सकता हूं कि एक सेकंड की अंदर एक सेकंड में किसी भी व वाट समझ में आयी होगी अगर अपने बात करें चाल की तो चाल कौन सी तो यह यहां जहां तक अपने पता है कि दूरी एक एदिश राशी है जाहिर सी बात है चाल भी क्या होगी आपकी एदिश राशी होगी स्केलर क्वांटिटी होगी अपने आगे पढ़ने का प्रयास करें तो यूनिट के बारे में थोड़ा सा अपने और अपने यहां पर डिसकस कर लेते ह कि चाल की यूनिट होगी वो किस परकार से होगी किस परकार से चाल की यूनिट को अपने फाइंड कर सकते है या किस परकार की यूनिट इसकी बताई जाती है इतनी बात पता चलगी कि जो आपकी स्पीड है या जो चाल है वो क्या है आपकी स्केलर क्वांटिटी है प्रव करते हो स्पीड इस इकवल टू डिस्टेंस अपॉन में टाइम डिस्टेंस को किसे रिपर्जेंट करते हो सर मिटर से मिजर करते हैं जाहिर सी बात है और टाइम को किसे करते हो सर सेकिंड से ऐसा यूट क्या सेकिन तो पूरा-पूरा यूट क्या फाइंड होकर आए अपने प तो क्या आप इसको meter into second inverse लिख सकते हैं कि आप बिल्कुल सर ठीक है multiply के अंदर जाते ही divide क्या है inverse के अंदर convert हो जाएगा जैसा कि आप mathematics में पढ़ते है one upon में x is equal to लिखे तो x की power minus 1 या x inverse सेम कुंसेप्ट यहां पर भी क्या है काम करता है meter into second inverse यह भी इसका क्या unit है कभी कभार option के अंदर examiner यह भी रख देते हैं आपको ध्यान रखना है अच्छे तरीके से ठीका विद्यार कियो आगे चलते हैं अपने ध्यान दीजिए अपने गती के बारे में पड़ा motion के बारे म विस्तापन के अंदर फर्क क्या है difference क्या है अंतर क्या है यहां तक पड़ा और अपने इसके मात्रक पड़े और साथी साथ पड़े अपने चाल के बारे में ठीक है तो ध्यान दीजिए अपने और इसको जानने का प्रयास करें तो जैसे ही अपने और इसको जानने का प्रय की गई है जाहिर सी बात है जैसे मैं लिख दूँ यहां पर कोई भी अब्जेक्ट ए है वो ए से यहां से चलना स्टार्ट कर देता है ए पॉइंट से वो पहुंचा पॉइंट बी तक बी से फिर वो चला पॉइंट सी तक और सी से फिर वो चला पॉइंट डी तक जैसे ही वो point A से B तक चलता है तो मैंने माल लिया कि A से B तक चलने में उसको 10 meter की क्या है दूरी तै करनी पड़ी 10 meter उसने distance क्या है traveled की अगर B से C तक चलता है तो जाहिर सी बात है मैंने उसको लिख दिया कि उसने 20 meter की क्या है दूरी तै की और C से D तक चलता है तो उसने दूरी है जो तै की है वो की आपकी 30 मिटर, इस प्रकार से अपने अलग अलग इसके मान और वैलियूज क्या है रख दिएगे, अगर वो 10 मिटर की दूरी A से B तक चलने में समय लेता है अपने 2 सेकिंड का, 10 मिटर दूरी तै करने में 2 सेकिंड का समय लेता है और B से C तक 20 मिटर दूरी तै करने में वो 4 सेकंड का समय लेता है और इसी परकार C से लेकर D तक वो चलने में 6 सेकंड का क्या है समय लेता है और एक्जामिनर पूछ रहा है इस पूरी ट्रैवलिंग पाथ के अकोडिंग एवरेज ओफ स्पीड क्या होगी इस गाड़ी की या इस वस्तू की इस अबजेक्ट की ओसत चाल क्या होगी most important question हर एक प्रिक्षा के अंदर average of speed से प्रशन आपका पूछा जाता है lab assistant के अंदर physics में theory नहीं आती कि मैं फिर से कह रहा हूं theory के साथ साथ में आपको numerical questions पर भी ध्यान देना पड़ेगा ऐसा नहीं है कि हम आए और आपको सिर्फ theory पड़ा दी theory बता दी definitions रटा दी और बहुत सारी सिधान principles बता दिए और आप उन पर questions swole ना करें उन पर questions पर apply ना करें उन theories को तो विर्थ है फिर से समझने का प्रयास करें आपके सामने question लिखा गया है तो आप कहेंगे sir is equal to 16 कितना आ गया student 60 यानि कि 60 मीटर तो आपने क्या चली है यहाँ पे total दूरी ए से लेकर point D तक ए से लेकर D तक जो 60 मीटर दूरी चली है और वो कितने समय में चली है समय आपको प्रशन में दर्ज दिया गया है पूरा 2 सेकिंड 4 सेकिंड और 6 सेकिंड यानि कि total आपका ज करेंगे 60 के अंदर तो 60 अपन में 12 is equal to 5 मीटर पर सेकिंड ठीक ना यूनिट क्या होती है स्पीड की मीटर पर सेकिंड तो जाहिर सी बात है जाहिर सी बात है कि A से लेकर D तक अपने को पहुचने के लिए पहुचने के लिए क्या है पांच मीटर पर 30 से एवरेज ऑफ स्प प्रकार से फोर्मूले में जाने की आफशकता नहीं है अपने को सिर्फ यह याद रखना कि टोटल डिस्टेंस अपन में टोटल टाइम इस इकवल टू एवरेज ऑफ स्पीड यानि कि औस चाल बराबर कुल दूरी बटा कुल समय है आप इसको इस प्रकार से भी रिपर्ज रिपास करते हैं, average of speed के बारे इस जानने का प्रयास किआ अब अगर अपने बात करें दूरी के बाद में विस्तापन विस्तापन के बाद में चाल और अब अपने पढ़ते हैं velocity या अपने बात करते हैं vague की अगर अपने बात करें velocity की या vague की देखिए ध्यान दीजिए हर एक definition या हर एक physical quantities है वो किसी और quantities पर क्या है depend होती है connected होती है या आप कह सकते हैं सबंदित होती है जैसे किसे दूरी पढ़ी दूरी सबंदित थी विस्तापन से चाल पढ़ी चाल सबंदित थी किसे दूरी से क्योंकि दूरी और समय को मिला कर आपने क्या बनाई चाल बनाई exactly वैसे ही आपका vague सबंदित है विस्तापन से ठीक है तो वेग को displacement में कितना change हो रहा है change of the displacement is equal to velocity हाया न यहां तक बात करें देखिए आपके सामने लिखा भी हुआ है कि दिशा के साथ चाल के मापन को क्या कहते हैं वेग कहते हैं या आप कह सकते हो कि दिशा के साथ में विस्तापन में जो परिवर्तन हो रहा है विस्तापन बटा समय है या आप कह सकते हो displacement upon me time is equal to velocity यहां तक बात आपको कलिर होई होगी यानि कि कोई भी object जब वो संतुले होगा यहां से अपने formula त्यार कर लिया कि विस्तापन बटा समय वेग बराबर में विस्तापन displacement upon me time complete अब displacement का अपने unit अगर find करें तो आपको पता है विस्तापन दूरी का ही रूप है और दूरी को मिटर में मापते हैं तो जाहिर सी बात है विस्तापन को भी मिटर में मापते होंगी बिल्कुल मिटर में मापते हैं तो विस्तापन का unit क्या होएगा meter divide by time क्या आपका second के अंदर है समय क्या है सेकंड की अंदर है तो मेटर परती सेकंड तो डिस्प्लेस्मेंट आपका मेटर को रिपर्जेंट करता है टाइम सेकंड को रिपर्जेंट करता है तो वैलो सिटी किसको रिपर्जेंट करेगी मीटर प्रती सेकंड को रिपर्जेंट परेगी तो velocity is equal to unit के आ जाएगा मीटर पर सेकंड सेम यूनिट ही आपका speed का रहता है ठीक है फिर प्रशन सर ये बनता है कि किसी भी वस्तू का वेग और चाल ये दोनों का मातरक जो है वो बराबर क्यों रहता है उत्पन करती है पैदा करती है उस समय उस वस्तू का वेग और चाल दोनों ही बराबर रहती है जैसे एक example के माधम से समझने का प्रयास करती है अपने लेते है point A से B ठीक है कोई भी object है वो बिंदू A से लेकर B तक चलता है initial point A to final point B तक ठीक है तो A से B तक चलने के लिए suppose that उसने 10 मिटर की दूरी तै की और ये जो 10 मिटर की दूरी है वो उसने 4 सेकंड के अंदर तै की है 4 सेकंड के अंदर क्या है students तै की है तो जाहिर सी बात है वो वस्तू क्या है रेकिया गती कर रही है एक ही रेखा पे चल रही है अब एक रेखा पे चल रही है तो उसकी direction में कोई भी change नहीं होगा direction सेम रहेगी दिशा समान रहेगी तो जाहिर सी बात है चाल भी उसकी क्या है समान रहेगी चाल मिटर परती सेकंड में बराबर रहेगी और वेग भी क्या रहेगा उसका बराबर रहेगा क्यों क्योंकि यहाँ पे दूरी जो है वो भी सीधी है मिटर के अंदर और विस्तापन भी क्या है वो भी सीधा है मिटर के अंदर तो मिटर इस इकोई टू मिटर यानि दूरी बराबर विस्तापन अगर दूरी विस्तापन के यहां पर बराबर होगी तो चाल वी वेग के क्या होगा? बराबर होगा इस कारण क्या है? चाल और वेग का जो मात्रक है वो मेटर परती सेकिंड रेखिया गती के दुरान क्या रहता है? बराबर इक्वल रहते यह था इसका मुक्या कारण यहां तक अपने समझने का प्रयास किया वेलो सिटी को अब अगर बात करें अपने आगे तो ध्यान दीजिए वेलो सिटी को दो पोर्शन के अंदर डिवाइड करके पढ़ा जाता है या कहा दो कि वेग को दो परकार के अंदर विवाजित करके पढ़ा जाता है एक अपने बात करते हैं वेग को दो परकार कौन-कौन से ध्यान दीजिए पहला अगर अपने बात करें जिस परकार से चाल को पढ़ा था औस चाल में उसी प्रकार वेग को पढ़ेंगे औस तर वेग में एवरेज ओफ विलो सिटी और एक होती आपकी तक्षनिक वेग या तक्षनिक चाल जिसको बोलते हो इंटेस्टेनस वेलो सिटी इंटेस्टेनस स्पीड ठीक ना अगर अपने बात करें औस वेग की तो औस वेग के अंदर जो आपकी उसत चाल के अंदर थी औस चाल में आपने कुल दूरी बटा कुल समय से रिपरज़ेंट किया था इग्जैक्ट ली उसत विख को कुल विस्तापन बटा कुल समय से व्यक्त करेंगे ठीकन हर एक को ओंटीट को ब्रेट करके पड़ो आपको कभी भी in यहोगी ज् सबी definitions इन सबी theories पर क्या है doubt create करते हैं कि सर यह समझ में नहीं आने का कारण यह होता है क्योंकि अपने हर एक भौतिक राशी को हर लेट करके नहीं पड़ते हैं सबंदित करके नहीं पड़ते हैं इस वजह से समझ में नहाने का कारण तो ध्यान दीजिए औस वेग कुल विस्तापन बटा में कुल समय यानि कि किसी भी वस्तूर के दवारा जो टोटल displacement ट्रेवल किया होगा वो कितने टोटल टाइम के अंदर ट्रेवल किया गया है यह बताता है आपके अशट वेग को ठीक है जैसा कि आपके समने लिखा हुआ प्रारंबिक वेग प्लस अंतिम वेग बटा दो यानि कि यूँ प्लस बी इस एक्वल टू बाइट टू इस की इनिशिल पॉइंट ए या आप इसको वेग के अंदर लिखो तो यू और अंतिम बिंदू का मतलब वो हो गया जहां तक आपकी वस्तु चली पॉइंट बी तक यानि की फाइनल पॉइंट वी तो दोनों को एड़ कर दो यू प्लस वी डिवाइड बाइटू डिवाइड ब प्रारंबिक वेग और अंतिम वेग दिया गया है गिवन है तो आप इस फॉर्मूले का प्रयोग करके प्रशन को हल कर सकते हैं यहां तक आशा करते हूं आपको और वेलोसिटी वेग के बारे में अच्छे से समझ में आया होगा ठीक है स्टुएंट तो कल वाले लेक्चर क पड़ेंगे गराफ के बारे में कि विसतापन समया गराफ दूरी समया गराफ वेग समया गराफ किस-किस चीज को परदरसीत करता है और यह प्रशन 2018 वाले लेव असिस्टेंट के अंदर पूछा गया था विस्तापन समय ग्राफ का जो सलोप है ढाल है वो किस राशी को व्यक्त करता है ठीक है इसके बारे में अपने चर्चा करेंगे अगले लेक्चर के अंदर नेक्स्ट लेक्चर के अंदर तब तब के लिए आप अच्छे से पढ़ते रहें इन सबी विश्यों को और इन सबी बिंदों को अच्छे से त्यार करते रहें आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर